लास्ट प्रेडिक्शन, स्कोर लाइन क्या होगी, फाइनल स्कोर लाइन? बिल्कुल करेक्ट,
3-0 India.
4-0 India.
4-0 India, मेरे ये 4-0 India. तो hey everyone, I am Pratyush और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्रश। आज क्या है, सिर्फ मैं ही ज्ञान की धारा नहीं बहाऊंगा यहाँ पर cricket के बारे में। यहाँ पर तीन और अलग ही प्रकार के आदमी आए यहाँ पर, जो एक तरीके से हम लोगों के लिए cricket एक नशा है, एक शराब है, जिसको हम हर दिन पीते हैं और हर सालों से पीते आ रहे हैं, और इतना नशा हो चुका है कि हैंगओवर कभी रुकता ही नहीं है और ये हैंगओवर चलता ही जाता है। तो मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा मेरे प्रिय बड़े भाई है, बड़े भाई एक कृष्णा दीक्षित और एक है शांत मुदगल। ये दोनों एक टाइम मान लो, मैं जैसे मान लो जब कितना 5 साल से cricket देखते आ रहा हूँ, तो ये तो मान लो पैदा होने से पहले से देखते आ रहे हैं। इतना ज्यादा पागलपन है हम सभी cricket प्रेमियों को। तो कल से cricket सीरीज चालू होने वाली है India वर्सेस इंग्लैंड की, और इस सीरीज में पता नहीं ज्यादा तो कुछ एक्साइटमेंट है नहीं उस लेवल का जो कि अभी दो महीने पहले सीरीज थी उस जितना, बट फिर भी एक लेवल का एक्साइटमेंट है कि चलो बात तो कर सकते हैं अपन इस बारे में। तो उसके बारे में कल ये आप पॉडकास्ट देख रहे हैं, जिसके बारे में कल के बारे में बात करेंगे, कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा, जो नहीं खेले उसका कोई मतलब नहीं है, जो खेले उसके बारे में तारीफ करनी है अपन को, है ना। तो चालू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पूछना चाहूंगा सभी से, अभी ये तो नई सीरीज चालू होने वाली है, लेकिन ये जो अभी 2 महीने पहले सीरीज खत्म हुई है, मतलब 2 महीने पहले चालू हुई थी, 10 दिन पहले खत्म हुई है, इससे आप उभर पाए हैं क्या अभी, इसका हैंगओवर निपटा है क्या अभी, ये बताइए।
ना।
बताइए प्रशांत मुदगल, पहले आप बताइए।
देखिए, पहले तो आपको नमस्कार। और जो आप जिस सीरीज की बात कर रहे हैं India ऑस्ट्रेलिया, वो तो एक नई राइवलरी बनी चुकी है India पाकिस्तान के बाद। सबसे बड़ी बात उसमें मुझे ये लगी कि जो ऑस्ट्रेलिया जब भी India से खेलती है तो उनको पता होता है हमारे सामने जो है ये टफ है। इस पहले जो India थी 1999 से पहले बहुत मतलब थे तो खिलाड़ी अच्छे, लेकिन है ना वो बोलचाल में और मेंटल टफनेस में थोड़े से कम थे। इस बार जो सीरीज हुई है वो मेंटल टफनेस India की हाईएस्ट लेवल पर ले गई है। तो उस सीरीज पे इतनी एडवर्सिटीज के बाद भी India ने वो सीरीज जीती, तो हैंगओवर तो शायद उतरने वाला एक साल तक नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा कम हुआ है। तो पिछले 7 मतलब सीरीज जीतने के एक हफ्ते बाद तक तो वही बात दिमाग में चलती रहती है, वही ऋषभ पंत का अगले शॉट चलता रहा था। India का 2011 का वर्ल्ड कप धोनी का शॉट, ऋषभ पंत का ये शॉट, ये दो शॉट India के cricket इतिहास के सबसे बेहतरीन शॉट माने जा सकते हैं। और इसको कोई मुश्किल नहीं है, तो उतरना काफी मुश्किल है।
बिल्कुल सही कहा आपने,
हाँ, मुझे भी नहीं लगता कि ये हैंगओवर कभी उतर सकता है। ये सीरीज बिल्कुल सिमिलर है 2001 India ऑस्ट्रेलिया की सीरीज के। वो सीरीज आज तक नहीं भूल पाए हैं। कोलकाता अमर हो चुका है, जिंदा रहेगा जब तक रहेगा, और ब्रिस्बेन भी जिंदा रहेगा। ये सीरीज अनएक्सपेक्टेड था एकदम। अभी भी टर्म्स पे नहीं आ पाया हूँ मैं उसके साथ कि हम जीत कैसे गए, क्योंकि अभी भी इम्पॉसिबल ही फील होता है। तो वो
लेकिन फिर भी मतलब आपको ऐसा लगता नहीं था कि अपन 2 साल से देखते आ रहे हैं, 18 से साउथ अफ्रीका गए थे उसके बाद। तो मैं जैसे कि ये क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कृष्ण दीक्षित आपसे कि ये जो सीरीज इंग्लैंड से होने वाली है, क्या 2012 जैसा कुछ हो सकता है क्या?
हाँ, अभी तो कोई भी प्रेडिक्शन करना बहुत ही बुरा हो जाएगा, क्योंकि जो हुआ है ऑस्ट्रेलिया में उसके बाद तो किसी भी चीज को कुछ भी प्रेडिक्ट करना कुछ बोल नहीं सकते। और अभी भी India, मुझे ऐसा लगने लगा India से आप कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। टीम सिलेक्शन, India का टीम सिलेक्शन प्रेडिक्ट करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि आपको नहीं पता उनके दिमाग में क्या चल रहा है, कब क्या हो जाए, उनका नहीं भरोसा है। अभी वो वॉशिंगटन को खिलाते आए हैं, नेक्स्ट मैच में वॉशिंगटन को बिठा के कुलदीप को खिला लेंगे, वो लोग 3 स्पिनर खा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो हमेशा बहुत ही इंस्टिंक्टिव और अनएक्सपेक्टेड डिसीजन रहते हैं। 2
लेकिन वो 2012 में जो
से हारे थे बट उस टाइम पे उनके पास ग्रैम स्वान, मोंटी पनेसर काफी, हाँ, वैसा कुछ रूट कर सकता है क्योंकि अभी उसका फॉर्म काफी अच्छा चल रहा है। उससे मतलब अब उसको भी अपन अंडर प्ले नहीं कर सकते, रूट को अपन ऐसा नहीं मान सकते, कभी भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन India के पास बेटर चांस है, क्योंकि India के पास सिर्फ अभी सिर्फ स्पिन India का मेजर अटैक नहीं है। India का क्या है, पेस मेजर अटैक हो गया है लास्ट कुछ टाइम से, और स्पिन डिपार्टमेंट अभी भी स्ट्रांग है। जडेजा 2 टेस्ट के बाद वापस आ जाएगा तो और भी स्ट्रांग हो जाएगा। तो इंग्लैंड के लिए इस बार तो बहुत ही मुश्किल है वैसा कुछ पुल ऑफ करना। और उस टाइम पे भी केविन पीटरसन की मैजिकल इनिंग्स लगी थी, और Graeme Swann, Monty Panesar as a group दोनों अच्छे स्पिनर्स थे इनके पास। अभी इनके पास एक स्पिनर जो उनका अच्छा चला है श्रीलंका में, डॉम बेस, जैक लीच, देखते हैं कितना चल पाएगा। तो 2012 जैसे एक्सपेक्ट करना मुश्किल ही है, बट फिर भी अभी कुछ रूल आउट तो नहीं कर सकते।
लेकिन प्रशांत भाई आपको ध्यान होगा 2012 में जो एलिस्टर कुक ने 186 मारे थे, 172 मारे थे करीबन अहमदाबाद में, हालांकि मैच हार गए थे। उनको लगा नहीं था कि वो उस लेवल पर कमबैक करेंगे। 1-0 से डाउन होने के बाद 2-1 से सीरीज जीत जाएंगे और एलिस्टर कुक सीरीज में आउट हुआ ही नहीं एक तरीके से। तो मुझे लगता है एक ना एक तो चांस बनता है इंग्लैंड का, क्यों?
देखिए, आप लोग भूल रहे हैं शायद कि Joe Root और एलिस्टर कुक दो ऐसे ऐसे खिलाड़ी हैं जो उल्टे हैं, मतलब अपनी कंडीशन में ये लोग कम रन बनाते हैं और जहाँ ज्यादातर फ्लैट पिच और फ्लैट पिच मिले या फिर स्पिन फ्रेंडली पिच मिले, जैसे ऑस्ट्रेलिया में भी या फिर India में, लेकिन रन के रिकॉर्ड काफी ज्यादा अच्छे हैं Joe Root और एलिस्टर कुक दोनों के। वो एलिस्टर कुक का रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका में बिल्कुल अच्छा है ना, इंग्लैंड में उतना अच्छा है। ठीक है, अब बात आप कर रहे हैं 2012 और इसमें की, तो आपको ये नहीं बोलना चाहिए 2012 की इंग्लैंड टीम बहुत अच्छी थी। 2011 में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हराया था, 3 मैच जीते थे उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में। वो टीम एक पीक पे आ चुकी थी, अपने एंड्रू स्ट्रॉस जैसा खिलाड़ी था उनके पास, कप्तान था बेहतरीन, तो बहुत ही मुश्किल है। और बीच में अपन 2016 भी आया है, जिसको अपन ध्यान में रखना चाहिए। 2012 के बाद अब 21 आ गई, तो 2016 बीच में India 4-0 से सीरीज जीती थी, तो उस तरीके एक्सपेक्ट करना बिल्कुल मुश्किल है। डॉम बेस ठीक है, जेक लीच भी ठीक है, लेकिन स्वान और पनीसर जैसी उनकी क्वालिटी नहीं है। तो एक स्पिनर है जो India को परेशान कर सकता है, वो है मोइन अली, और थोड़ी सी कुछ वो स्पिन मिले और एक मैच इंग्लैंड का जीतने का चांस है वो अहमदाबाद का, वो भी अहमदाबाद पर चीज नहीं India की।
हाँ,
पिंक बॉल टेस्ट में India अपन देख चुके हैं इतना स्ट्रगल कर चुकी है, तभी मुझे लगता है India वो मैच बचा लेगी। चांस इंग्लैंड का ही है तो बस पिंक बॉल टेस्ट ही है, बाकी कोई इंग्लैंड का कोई चांस नहीं है। और प्रेडिक्शन करना बड़ा मुश्किल हो चुका है, लेकिन India में सीरीज आराम से जीतेगी।
ओके,
2012 में एक तो India का जो बैटिंग अटैक था, India का जो बैटिंग लाइनअप था, वो एक्चुअली स्पिन का अभी तक का India का बेस्ट बैटिंग लाइनअप होगा, क्योंकि स्टार्ट हो रहा था सहवाग से और पुजारा काफी अच्छा था स्पिन के।
लेकिन सबसे बेकार तो अपन सीरीज में खेले थे,
और फिर India के पास सचिन था, लेकिन हाँ वही उस बैटिंग लाइनअप के अगेंस्ट उनके स्पिनर्स ने इतना अच्छा किया था। तो एक
अभी अपन को ये बोलना चाहिए ना कि सहवाग, गंभीर, सचिन ये अपने करियर के एंड पे आ चुके थे, तभी इनका थोड़ा रिफ्लेक्सेस कम हो गए थे, शायद India तभी हारी वो वाला सीरीज।
हाँ,
रैंक टर्नर्स थे यार उस टाइम पर, रैंक टर्नर्स थे, बहुत जबरदस्त पिचेस थी।
रैंक टर्नर्स मुंबई था। अच्छा, मुंबई भी मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था India हारेगा। वो एलिस्टर कुक और पीटरसन की पार्टनरशिप की वजह से हार गया, क्योंकि उसमें भी पहली इनिंग में पुजारा ने सेंचुरी मार दी थी और India के कुछ 350 अराउंड थे, है ना।
पुजारा ने सेंचुरी मारी थी, वही वही। हाँ,
तो यार लगा नहीं था कि वो भी हारेंगे, बट वहां से जो India गई ना, लगता है कॉन्फिडेंस लेके चले गए। India 100 पे ऑल आउट हो गया था मुंबई में।
अश्विन ने भी 92 बनाए थे शायद उस मैच में।
कोलकाता में बनाए थे वो 10-9 में,
हाँ, कुछ इतना
अच्छा, कोलकाता का था क्या वो?
नेक्स्ट नेक्स्ट मैच में बनाए थे, वो भी हार गए थे।
कोलकाता।
मुंबई से कॉन्फिडेंस डाउन हो गया, उनने 100 पे ऑल आउट कर दिया था हमको।
हाँ, अश्विन
सहवाग का 100 टेस्ट
हमारे बैट
भी एक बहुत बड़ा रीजन था, अश्विन बड़ा रीजन था कि India वो वाली सीरीज हारी।
मैच था वो।
अश्विन का परफॉर्मेंस बहुत बेकार था उस सीरीज में, बहुत ही अच्छे विकेट नहीं मिले थे उसको।
एज अ नहीं नहीं, विकेट तो लिए थे अश्विन ने।
अश्विन ओझा का एक जोड़ी बन गई थी जिनको वो खेल खेल के समझ गए थे और India वहीं मैच हार गई।
हाँ, बट अब अश्विन से ये लोग ज्यादा डरेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम और 16 में मतलब अश्विन ने काफी अच्छा परफॉर्म किया था तो।
लेकिन फिर तो कल की प्लेइंग 11
और अश्विन अभी हाई ऑन कॉन्फिडेंस है, अश्विन जब भी हाई ऑन कॉन्फिडेंस होता है तो वो अच्छा ही रहता है हमेशा।
की थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं, India इंग्लैंड दोनों टीमों की। क्या लगता है? मेरा तो फेवरेट प्लेयर है मयंक, लेकिन मयंक को ऐसा लग रहा है कि 2 टेस्ट मैच जाते ही बेचारे करियर संकट में आ गया, तो उसको खिलाओगे भी बिल्कुल साथ जाओगे?
मयंक के साथ अनफेयर तो है, बट यार वो कन्विंस भी नहीं कर पाया। लाइक वनडेज में भी खेला था।
अंडर कॉन्फिडेंट है।
हाँ, अंडर कॉन्फिडेंस वो जब था भी क्रीज पे दो टेस्ट के बीच में, लग नहीं रहा था कि वो बॉल बैट से टच करना चाहता है, डर मतलब ऐसा लग रहा था डर डर के खेल रहा। तो शायद लगता नहीं है चांस मिलेगा, शुभमन गिल को ही ओपन करेंगे। अच्छा, मैं भी शुभमन गिल को मिडिल ऑर्डर।
मयंक का मुझे डर है, मयंक के साथ वो ना हो जाए जो वसीम जाफर के साथ में हुआ था। वसीम जाफर ने भी शुरू में बहुत दो शतक बनाया, अच्छा खेला, फिर एंड में एक ऑस्ट्रेलिया की सीरीज बेकार गई, बस कॉन्फिडेंस चला के पूरी तरह टीम से बाहर हो गया।
हम्म, दो डबल हंड्रेड।
इसे वसीम जाफर लग रहा मुझे मयंक दोबारा ना बने तो अच्छी बात है, लेकिन डर वही लग रहा है मुझे।
अच्छा, वसीम जाफर को
लेकिन फिर भी यार मयंक लगता है कि एक लेवल का प्लेयर है, वो लंबे टाइम तक का प्लेयर लगता था मुझे। मयंक
उसका स्टांस भी चेंज होगा, आपने अगर नोटिस किया हो उसका स्टांस काफी चेंज हो चुका है।
स्टांस बैकलिफ्ट दोनों चेंज हो गए उसके।
बैकलिफ्ट बहुत ऊपर हो गई है।
हाँ, मतलब दोनों ही चेंज कर दिया। वो हाथ ऐसा पीछे करके रखता है ना, वो भी उसने चेंज कर दिया है। अब मतलब पहले वो लेट होता था बॉल पे, अब और ज्यादा लेट होने लगा है।
Sorry what कॉन्फिडेंस। हाँ, स्पेशली लेफ्ट आर्मर्स के खिलाफ बहुत ज्यादा।
तो
अच्छा, वसीम जाफर ना पहले सहवाग की रिप्लेसमेंट के जैसे सोच रहे थे उस टाइम पे, बट सहवाग ने परफॉर्म कर दिया था ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज में, इसलिए फिर वसीम जाफर वहां से
सहवाग ने परफॉर्म कर दिया और गंभीर ने चालू कर दिया, तो जाफर तो चलेगा। सहवाग गंभीर की जोड़ी बेस्ट बन गई इस टाइम पर।
हाँ,
लेकिन गंभीर ने कभी ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट मैच नहीं खेला।
उसी उसी सीरीज के बाद।
2012 में तो खेले।
गंभीर ने ऑस्ट्रेलिया में खेला, क्या बात कर रहे हो?
12 में खेला लेकिन परफॉर्म नहीं किया।
11-12 में। हाँ, धोनी का ऑस्ट्रेलिया में रिकॉर्ड बहुत घटिया, तो
हाँ, परफॉर्म नहीं किया बात, लेकिन खेले तो है उसने। वनडे में तो काफी अच्छे हंड्रेड है उसकी ऑस्ट्रेलिया में।
वनडे में अच्छा।
ऑस्ट्रेलिया में दो सीरीज में दोनों में अच्छा India का हाईएस्ट स्कोरर था ना, दोनों सीरीज
सीबी सीरीज 2008
अच्छा आप प्रत्युष आप
में।
वाली में उसका काफी इंपॉर्टेंट योगदान था।
बताइए। अच्छा प्रत्युष आप बताइए मुझे, इंग्लैंड में इस वक्त सबसे बड़ा खिलाड़ी Joe Root बैट्समैन है, लेकिन सबसे बड़ा खिलाड़ी माना था Jos sorry Ben Stokes.
Ben Stokes.
क्या लगता है कि वो कुछ बैटिंग से कुछ कर पाएगा India में? बॉलिंग से वो विकेट जरूर लेगा। आपको उसके बाद बॉलिंग के बारे में क्या बोलना है? सॉरी, बैटिंग के बारे में क्या बोलना है?
जोफ्रा बेन स्टोक्स बैटिंग में तो चलो ठीक है, 2-3 फिफ्टीज मार सकता, बट बॉलिंग में इतना कुछ होगा नहीं उसको, मुझे नहीं लगता।
लास्ट टाइम फाइबर थे उसके India में, लास्ट टाइम फाइबर था उसके।
हाँ, एक फाइफर तो मिल गया था, मोहाली की पिच थोड़ी सी स्पाइसी थी उस टाइम पे, उसको मिल गया था, लेकिन मुझे नहीं लगता कुछ होने वाला।
हाँ,
उनका मेन एक्स फैक्टर रहेगा जो 90 माइल्स की स्पीड से बॉल डालेगा, वो है जोफ्रा आर्चर। अगर वो ही कुछ कर पाए तो ही कुछ खेल है, अगर आर्चर ने कुछ नहीं किया तो मुझे नहीं लगता कि कुछ भी होने वाला है इंग्लैंड का सीरीज।
फाइफर था। हम्म, सही बोल रहे हो। अच्छा, लास्ट टाइम
चोपड़ा का मुश्किल है क्योंकि चोपड़ा लास्ट ईयर अफ्रीका में गया था तो वहां पिटा था वो, एक बार वो मिल गया था।
हाँ हाँ हाँ, न्यूजीलैंड नहीं पटा था वो
हाँ मुश्किल
तो ये है।
जोफ्रा, रोहित शर्मा को मैनेज करना पड़ेगा जोफ्रा को।
लेकिन फिर भी इस लेवल की टीम इंग्लैंड की
है। मैं राजकोट में,
100 भी थी और फाइफर भी था।
टीम तो अच्छी है। मुझे 2016
राजकोट की पिच बहुत फ्लैट पिच थी वो।
से इस बार की टीम थोड़ी सी, मेरे को पता नहीं क्यों, लेकिन थोड़ी सी अच्छी लग रही है, ज्यादा पावरफुल है। लेकिन ये
नहीं, हाई ऑन कॉन्फिडेंस बोल सकते हो। पिछली बार श्रीलंका में हारी थी, इस बार सॉरी बांग्लादेश में टेस्ट मैच हार के आई थी
हम्म।
बांग्लादेश से हार गई थी, अंडर 19 के प्लेयर से हार गई थी वो।
लास्ट टाइम, है ना। इस बार श्रीलंका से अच्छे खासा जीत के आ रही है।
लेकिन फिर भी यार India लास्ट 34 टेस्ट में India में खेले जो India ने, उसमें मतलब एक टेस्ट मैच हारा है, सोचो एक, वो भी याद है अपन को पुणे का 2017 वाला ऑस्ट्रेलिया से।
पुणे का।
तो India में India को हराना ये बहुत ही बड़ी बात है, होता ही नहीं है, है कि नहीं?
हाँ, गाबा के बारे में भी यही सोच रहे थे, तो देखते हैं अभी। पहला टेस्ट मैच बहुत कुछ डिसाइड करेगा, पहले टेस्ट मैच के बाद डिसाइड हो जाएगा।
नहीं, बात तो सही है,
अहमदाबाद चेन्नई है ना।
लेकिन तब भी लोग ये भूल रहे हैं कि India और ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड अपने देश में अब खेलते हैं ना, तो इंग्लैंड अपने देश में हर एक सीरीज में एक मैच हारता है, हर एक सीरीज में एक मैच हारता है इंग्लैंड।
हाँ हाँ, हर सीरीज में हारता है।
ऑस्ट्रेलिया भी कभी ना कभी हार जाता है। India बहुत ही मुश्किल से मैच हारता है, पिछले 20 सालों में देख लो India गलती के 6 मैच हारा होगा
सही कह रहे हो, सही कह रहे हो।
और सही बोल रहे हो, वैसे India की टीम जब वीक थी ना, तब गिनती के दो या तीन मैच हारती थी वो।
पिछले 20 सालों में India.
जैसे मतलब ऑस्ट्रेलिया की टीम अभी हो गई है, ऑस्ट्रेलिया की टीम स्ट्रांग थी तब तो वो हारे नहीं है अपनी जगह पे, बट अभी वो वीक हो गए तो वो हारने ज्यादा लगे।
वही
India तो वीक में भी India में नहीं हारता है। तो हाँ, बहुत बहुत।
वही,
तो 2004 में India ऑस्ट्रेलिया तो अपने स्तर में सीरीज हार चुकी थी,
हाँ,
हाँ, दो।
2004 में हारे थे वो लोग, सीरीज हार गए।
उसी के बाद तो 2012 की सीरीज आ रही थी इंग्लैंड से अपन, 8 साल के गैप के बाद।
हाँ,
और उसके बीच में India बस एक टेस्ट मैच हारी थी साउथ अफ्रीका से।
है ना। और फिर अब 8 साल का गैप हो चुका है,
8 साल दोबारा हो गया, एक साल कोविड का गया है।
9 साल का हो गया एक तरीके से।
ठीक है। हाँ,
तो वैसे तो प्लेइंग 11 श्योर है, प्लेइंग 11 में कोई ज्यादा होने वाला नहीं है, सबको पता ही है।
India का यार
2-3 डिस्कशन है, ये मयंक खेलेगा गिल खेलेगा,
देखो मैं बताऊं, प्लेइंग प्लेइंग
मयंक खेलेगा श्योर हो तुम?
गिल ही खेलेगा, मैं नहीं क्या कोहली ने बोल दिया वैसे भी।
नहीं मतलब मयंक या गिल में से ऑप्शन है।
रोहित खेलेगा गिल के साथ।
एक है कि वॉशिंगटन खेलेगा कि अक्षर पटेल खेलेगा।
देखिए मैं बताता हूँ फिर प्लेइंग 11। अक्षर पटेल लग रहा है मुझे,
चाहता तो मैं कुलदीप को
अक्षर पटेल खेल सकता है।
एक लाइफ टाइमर चाहिए उनको।
प्रशांत भाई,
मैं तीन खेल जा सकते हैं India, बोल रहे थे लोग।
कुलदीप भी खेलेगा,
तीन।
कुलदीप भी खेलेगा, अश्विन खेलेगा, अक्षर पटेल खेलेगा और ईशांत शर्मा खेलेगा और सिराज और सॉरी
तो फिर मतलब ईशांत और बुमराह दो फास्ट बॉलर बस।
बुमराह है, बुमराह तो खेलेगा।
हाँ।
अच्छा, टॉप 5 India का फिक्स है।
और मेरे ख्याल से शायद ये हार्दिक पांड्या को भी खिला सकते हैं।
पांड्या को सिलेक्ट किया है। सही बोल रहे हो, खिला सकते हैं। मैं बोल रहा हूँ बहुत अनएक्सपेक्टेड है, क्योंकि विराट का दिमाग एकदम अलग चलता है।
विराट ने 2018 में तो ऐसा बना लिया था उसको हार्दिक पांड्या को कि मतलब मेन प्लेयर तो हार्दिक पांड्या है, 6 नंबर पे वो पिक होगा पहले, फिर उसके अराउंड टीम होगी, ऐसा लग रहा
मतलब कोहली की टीम तो अलग ही रहती है।
हम्म।
था 18 में तो।
हार्दिक पांड्या अभी देखते हैं बॉलिंग में अपनी दोबारा वापस आ पाया है या फिर एकदम से उसको बॉलिंग स्टार्ट करवाने के लिए डायरेक्ट टेस्ट मैच ही स्टार्ट करवाना है लोगों को, इनके नहीं करवाना है।
मुझे नहीं लगता हार्दिक पांड्या खेलेगा, हार्दिक पांड्या का चांस नहीं
क्या सोचते हैं क्या नहीं मालूम है। अगर टेस्ट में है तो बॉलिंग करना जरूरी है उसका, है ना।
है, एटलीस्ट 15 ओवर्स तो डालने पड़ेंगे।
हार्दिक को तभी भी खिला सकते हैं। तो टॉप 5 तो फिक्स है India का।
हो सकता है शायद इसको एक आध मैच खिलाएं, फिर जी हार्दिक पांड्या इंग्लैंड में जाकर जरूर टेस्ट मैच खेलेगा, वहां वो इफेक्टिव साबित हो सकता है इंग्लैंड में।
हाँ हाँ, सही बोल रहे हो, क्योंकि इंग्लैंड में 5 टेस्ट है अपने।
5 टेस्ट और कंडीशन भी ऐसी उसकी।
लेकिन सिराज ने जो परफॉर्मेंस दिया है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में, उसके बाद ड्रॉप होना बनता है क्या?
11 से तो ड्रॉप हो सकता है।
क्योंकि India में खेल रहे हैं, 3 स्पिनर्स खिलाने इसलिए।
तो भैया India का और कोहली का रिकॉर्ड रहा है, अच्छी परफॉर्मेंस के बाद भी कोई गारंटी नहीं आती। अब करुण नायर आपके सामने बहुत बड़ा एग्जांपल है, बहुत ही बड़ा, उससे बड़ा एग्जांपल कोई होगा नहीं, ये मुश्किल है।
वो हाँ, और सिराज ने अच्छा परफॉर्म किया है, बट जैसे मतलब भुवनेश्वर के साथ भी ऐसा ही था ना।
ईशांत आ गया तो कोई चांस नहीं
हाँ वही, अपने प्लेयर वापस आ जाएंगे तो फिर कोई चांस नहीं है।
है। ऐसे जैसे कि
अपन भूल रहे हैं प्रज्ञान ओझा ने आखिरी टेस्ट मैच में 10 विकेट लिए थे, उसके बाद कभी टेस्ट
भुवनेश्वर ने
<laughs>
मैच नहीं खेला नहीं। मनोज तिवारी ने अपने आखिरी मैच में 100 बनाई थी वनडे, उसके बाद कभी मौका नहीं मिला।
100 मारा था। प्रज्ञान ओझा
एक और एग्जांपल 2016 में करुण नायर ने ट्रिपल 100 मारी थी, उसके अगले मैच में उसको बाहर कर दिया था क्योंकि
सिराज के साथ कैसा हो सकता है?
ट्रिपल 100 मारे,
रहाणे वापस आ गया था।
सबसे बड़ा एग्जाम्पल है वो
रहाणे वापस आ गया था। वो तो मतलब, तो कुछ भी कह सिराज।
तो ये तो सोचो India में कितना कंपटीशन है यार, कितना ज्यादा कंपटीशन है 11 खेलने के लिए।
हाँ, और सिराज का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है।
भी, और गलत डिसीजन भी गलत हो जाता है।
हाँ, बट सिराज का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, बट India एक तो ये रवि शास्त्री बहुत फॉलो करता है ना अपनी आइडियोलॉजी, हॉर्सेस फॉर कोर्सेस। अब ब्रिस्बेन गाबा का पिच भी थोड़ा अच्छा था तो सिराज को हेल्प भी था। मेलबर्न भी काफी बाउंस था। तो मुझे नहीं लगता शायद India में अभी से एकदम से चांस देंगे। बुमराह को तो अभी तक एक टेस्ट मिला नहीं है India में, तो बुमराह से स्टार्ट करेंगे।
हाँ, बुमराह देखना पड़ेगा, पर India में कितना सक्सेसफुल होता है।
को किसी ने देखा नहीं है India में।
हाँ, तो अभी बुमराह बुमराह तो खेलेगा पहला टेस्ट। ईशांत अगर वापस,
अच्छा, मेरा क्वेश्चन है, अभी पुजारा की बैटिंग के बारे में इतनी सवाल उठ रहे थे, बहुत स्लो है, कुछ ज्यादा स्लो हो गया, कुछ ज्यादा स्लो हो गया। क्या आप लोगों को लगता है कि India में वो उसी स्पीड से खेलेगा?
नहीं, जैसे कि अभी वो 25 की स्ट्राइक रेट से खेल रहा है तो वो 45 के स्ट्राइक रेट से खेलेगा बस, या 40 के स्ट्राइक रेट से खेलेगा, नहीं फर्क आएगा।
पुजारा जैसा है बढ़िया है, खेलेगा।
India में पुजारा रन बनाता थोड़ा तेज बनाता, मतलब थोड़ा इतने धीमे नहीं बनाता।
पुजारा का मैंने ऐसे देखा, एक बार वो सेट हो जाता है ना, फिर मारता है, अच्छा खासा मारता है, स्पिनर्स को अटैक करता है।
हाँ, फिर तो मारता है, फिर तो मारता है वो।
क्योंकि स्पिनर्स को और कोई अटैक नहीं करता। अपने इंडियन बैट्समैन ना, जब से न्यू जनरेशन ऑफ बैट्समैन आए हैं, स्पिनर्स को अटैक करने से डरते हैं, हमेशा खुद पे प्रेशर बना लेते हैं।
डरते हैं, बिल्कुल डरते हैं। हम्म।
पुजारा अकेला थोड़ा अटैक करता है स्पिनर्स को, वो हमेशा
देख
पहले सहवाग था।
फीट अटैक करता है।
लो, अब ऋषभ पंत आ गया।
हाँ, अब ऋषभ पंत आ गया। ऋषभ पंत तो यार, मतलब वो अश्विन ने बोला ना कि डर लगता है ऑपोजिशन को भी कि अगर ये खेलने जाए थोड़ा सा, और सेम टीम को भी।
नहीं, लेकिन ऋषभ पंत की दिक्कत ये है कि ऋषभ पंत है ना, ज्यादातर आउट हो जाता तो हमको बुराई करने का आपको मौका दे देता है, लेकिन क्या कहेंगे आप इसको ऐसे ही खेलना चाहिए या फिर थोड़ा रोक के खेलना चाहिए? क्योंकि लक बहुत संग में रहता है, कभी नहीं रहता।
तो यार मेरे हिसाब से पंत ऐसा प्लेयर है, वो एक जैम है, जैम तो जैसा खेलना खेलने दो, बस ये एक्सेप्ट करके रहो कि इसमें वो आउट भी होगा, बस ये तो।
मुझे लग रहा है जब ऋषभ पंत अगर बैटिंग करने आएंगे तो उनके सामने मोइन अली ही आएगा बॉलिंग करने।
मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लगता है कि ऋषभ पंत को ना अभी भी बहुत पोटेंशियल है ग्रो करने का, अभी भी बहुत ज्यादा ग्रो कर सकता है अपने गेम को वो।
हाँ, ये बात तो सही कह रहा हूँ।
और एक और चीज है ऋषभ पंत के साथ कि ऋषभ पंत की अभी जो पावर निकल के आ रही है, जो मेन यूएसपी है उसकी, कि वो डर पैदा कर रहा है ऑपोजिशन में, वो जो इंस्टिल करके रखा है ना, वो नहीं छोड़ना चाहिए उसको। वो उसका मेन वेपन है, क्योंकि
और लंबा लंबा खेलने की सोच रहा है, लंबा खेलने की सोच रहा है वो।
हाँ, क्योंकि जब तक वो, अगर वो धीरे भी खेलेगा ना, लाइक 50 50 के स्ट्राइक रेट से, 40 के स्ट्राइक रेट से, ऑपोजिशन का डर बढ़ता ही जाना है, कम नहीं होना है। तो मेन यूएसपी उसकी उसका डर है।
लेकिन फिर भी एंडरसन के लिए एक्साइटेड हो क्या?
बात सही।
एंडरसन आएगा।
एंडरसन देखते हैं, विराट वर्सेस एंडरसन शायद for the one last time या फिर
मतलब यार 2016 में मैंने सोचा था, 16 के टाइम पे वो आया था,
एंडरसन ने India में सिर्फ एक ही बार,
सेकंड लास्ट टाइम।
मुझे लगा था लास्ट टू रेस का, वो इसमें भी आ गया बताओ।
और पाइपर भी ले लिया आती तो।
हाँ, पाइपर भी ले लिया।
नहीं, एंडरसन ने India में सिर्फ एक टेस्ट में अच्छा खेला जब उसका इम्पैक्ट लगा था वो 2006
हाँ,
कोलकाता वाले में, कोलकाता वाले 2012।
में मुंबई टेस्ट हुआ था।
कोलकाता कोलकाता।
मुंबई टेस्ट 2006 में हुआ था जब India हारी थी मुंबई टेस्ट 2006 में भी हारी थी मुंबई टेस्ट में, तो उसमें काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था उसने। उसके बाद कभी इतना इफेक्टिव लगा नहीं India में मुझे एंडरसन।
एंडरसन India में, हाँ नहीं, हाँ ठीक है, ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
मतलब ऑस्ट्रेलिया में उसकी बुराई करते हैं, ऑस्ट्रेलिया में नहीं खेला उसने, लेकिन मेरे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया में अच्छा परफॉर्मेंस किया।
डोफरा
आप ब्रॉड से एक्सपेक्ट कर सकते हो।
ब्रॉड भी ऐसा कि फर्स्ट स्पेल वाला बंदा है India में तो स्पेशली।
हाँ, लेग कटर वगैरह उसके पास।
लेकिन कभी कटर कटर डाल के वो काट देता हूँ।
हाँ,
लेकिन
बेन स्टोक्स से डर लगता है मेरे को, साला विकेट टेकर है, हर बार आउट कर देता है।
मेरे हिसाब से क्रिस वोक्स बन सकता है एक अच्छा इस बार।
हाँ,
टीम में तो मिल जाए उसको जगह पहले,
नहीं, मिल सकती है, मिल सकती है, मिल सकती है।
वोक्स को।
हाँ, चार टेस्ट मैच है, एक ना एक तो मिल ही जाएगा।
देखते हैं, इंग्लैंड में तो खेलता है वो, इंग्लैंड में तो एक्चुअली कुछ ज्यादा ही अच्छा परफॉर्म करता है।
हाँ, एक ना एक तो मिल ही जाएगा मेरे ख्याल से। तुम जोफ्रा सही बोल रहे हो, जोफ्रा उनका अल्टीमेट वेपन है। और जोफ्रा को रोहित को टैकल करना रहेगा। रोहित ने अगर मार दिया ना जोफ्रा को तो फिर जोफ्रा पूरी सीरीज के लिए जाएगा। पहला टेस्ट मैच मेन है।
लेकिन चेन्नई की पिच मुझे लग रहा है सेकंड टेस्ट मैच तक का हाल होगा, क्योंकि पहले हम देखते हैं बिल्कुल घुस जाती है, सेकंड टेस्ट मैच कैसे खेल पाएंगे उसमें।
पहले दिन ही तो अखाड़ा हो जाती वो चौथे, मतलब पहले टेस्ट के चौथे दिन अखाड़ा बन जाएगी पूरी पिच।
चेन्नई India का हैप्पी हंटिंग ग्राउंड है
बहुत सालों से रहा है
ना, है ना।
वो। सचिन की वो वाली
तो
तो चेन्नई में दो टेस्ट
इनिंग्स है उसके
मैच हारे थे
मैच है।
वो, हाँ, वो वाली पाकिस्तान के खिलाफ हारे गए थे अपन जो 138 थे, वो लास्ट में हारे अपन, उसके बाद हारे नहीं वहां।
हाँ हाँ, उसके बाद सचिन ने मैच जिता दिया ना 387। एक बार 136 तक मैच फिनिश नहीं कर पाया था, फिर 387 चेस किया तो मैच फिनिश किया।
हाँ वो, लेकिन यार वो सचिन ने नहीं, वो मैच तो सहवाग नहीं जिताया, वो सहवाग नहीं जिताया वो मैच।
युवराज भी है। हाँ, वो जिताया तो सहवाग नहीं था, मैन ऑफ the match भी था।
लेकिन मोमेंटम तो भाई सहवाग ने शिफ्ट किया ना, एक सेशन बचा था उसमें वही मैच बना दिया पूरा।
अच्छा, करुण नायर का 300 भी चेन्नई में ही, तो फिर थोड़ा इंग्लैंड के खिलाफ दो इंपॉर्टेंट मैच हुए हैं चेन्नई में।
हाँ हाँ हाँ। तो
और India उस मैच के बाद शायद अब खेले चेन्नई में टेस्ट मैच 5 साल बाद,
हम्म। India का रोटेशन पॉलिसी है ना।
क्योंकि चेन्नई बीच में बंद रहा है 1 साल।
अच्छा हाँ, ये भी सही है, उसके स्टैंड बंद थे।
तो अभी क्विकली पॉडकास्ट को अपन एंड करते हैं, कुछ कुछ 5 रैपिड फायर क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूँ, है ना। तो प्रशांत भाई सबसे पहला क्वेश्चन आपका, मोस्ट नंबर ऑफ विकेट्स,
क्या
सबसे ज्यादा विकेट कौन लेगा सीरीज में?
मोस्ट नंबर ऑफ विकेट्स,
इस सीरीज में सबसे ज्यादा विकेट रविचंद्रन अश्विन 23 विकेट,
कितना?
23।
23। <laughs> बेहतरीन, इतना प्रिसाइज। तो कृष्णा भाई सबसे ज्यादा रन कौन बनाएगा?
चार मैच में खतरनाक। सबसे ज्यादा रन मेरे हिसाब से बनाएगा पुजारा।
कितने?
मेरे ख्याल से Virat Kohli बनाएगा 550 प्लस।
पुजारा का सीरीज है अराउंड,
ओके
पुजारा 400।
ओके, तो प्रशांत भाई मैन ऑफ the series
मतलब सीरीज रविचंद्रन अश्विन,
<laughs> Ravichandran Ashwin के बहुत बड़े फैन लग रहे हैं आप।
क्योंकि यहाँ पे आपको वो रन बनाती हुई भी देखेंगे
अश्विन, हाँ सही है।
आप बताइए।
अश्विन मेरे साथ, मेरी तरफ से भी अश्विन ही है। अश्विन ही है India का मेन प्लेयर है।
ओके, Chennai man of the match कौन होगा पहले टेस्ट में?
चेन्नई में।
पहले मैच में यार
हाँ,
टॉस के बाद पता पड़ेगा।
देखते हैं पहले इंग्लैंड फॉर्म में कैसे आता है।
मेरे हिसाब से ये होगा Virat Kohli.
इंग्लैंड का पहला गेम देखना पड़ेगा।
एक 1.5 साल से उसकी सेंचुरी नहीं लगी, वो इतना तो प्लेयर नहीं है कि वो 2 साल विदाउट सेंचुरी निकाल दे, वो बहुत बड़ा स्कोर होने वाला है मेरे हिसाब से।
मुझे भी लग रहा है Virat Kohli ही होगा।
विराट यार बहुत फैमिली मैन हो गया आजकल, अब मेरे को ना इतना ट्रस्ट नहीं आता उसको जितना मेरे को लास्ट ईयर तक आता था विराट पे।
हाँ थोड़ा हो रहा है <laughs> लेकिन फिर भी यार बहुत बड़े लेवल का प्लेयर है, एक तो सेंचुरी आनी है उसकी।
बहुत न्यूजीलैंड के बाद से तो बहुत एकदम ही। हाँ नहीं तो है। ऑस्ट्रेलिया से वापस तो आया है फॉर्म में, देखते हैं। India मेरे लिए तो अश्विन ही है। अश्विन ही स्टार्ट करेगा, चेन्नई उसका होम ग्राउंड भी। अश्विन मेन होने वाला है India के लिए।
तो फिर रूट या पुजारा, इनमें से किसके कारण होंगे?
ऑब्वियसली पुजारा।
पुजारा।
लेकिन एक चांस रूट का भी, पिछले बार उसने बहुत रन मारे थे, बहुत रन मारे थे उसने।
पिछली बार उसने 5 फिफ्टी मारे थे।
हाँ, एक सेंचुरी हुई थी उसकी फर्स्ट टेस्ट में।
हाँ तो इस हाँ, अब अभी लंबे लंबे 100 मार के आ रहा है।
सरप्राइजिंग खिलाड़ी कौन रहेगा इस सीरीज में?
सरप्राइजिंग मेरे हिसाब से सैम करन तो लाए नहीं है वो लोग। <laughs> जैक क्रॉली तो बाहर हो गया, जैक क्रॉली बाहर हो गया।
सैम करन को टीम में जगह भी नहीं मिल रही।
टॉम बेस ही हो मेरे हिसाब से, टॉम बेस को मौका मिल जाए शायद।
मुझे नहीं लगता इंग्लैंड की तरफ से कोई सरप्राइज कर पाएगा यंग प्लेयर्स में स्पेशली।
<laughs> India ही निकाल देगी। तो क्विकली टाइम खत्म होने वाला है, एक लास्ट प्रेडिक्शन, स्कोर लाइन क्या होगी, फाइनल स्कोर लाइन? बिल्कुल करेक्ट,
3-0 India.
4-0 India.
4-0 India, मेरे ये 4-0 India. तो प्लीज अपन अगली पॉडकास्ट अपन इस मैच खत्म हो जाएगी उसके दिन ही करेंगे अपन, तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है भाई। बाय।